अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है सोहेब, हाज़िर एक नई वीडियो के साथ। आज की हमारी वीडियो है Aluminium windows के बारे में। आप लोगों को Aluminium windows के बारे में मुकम्मल तफसील के साथ बताएंगे कि एक विंडो पर कितना ख़र्चा आता है। इसके अलावा 1.2 mm और 1.6 mm गेज की अगर आप लोग विंडोज़ लगाते हैं तो इन पर कितना ख़र्चा आएगा और इनमें प्राइस डिफरेंस कितना है। पिछली वीडियो में कुछ चीज़ें मिस हो गई थी तो आप लोगों ने कमेंट्स में काफ़ी ज़्यादा सवाल पूछे, तो ये उस वीडियो की नेक्स्ट वीडियो है, तो आप लोग वीडियो मुकम्मल देखिएगा ताकि आप लोगों के जो क्वेश्चन है वो सारे क्वेश्चन का आप लोगों को आंसर मिल जाए। सबसे पहले हम 1.2 mm गेज की विंडो का रेट डिस्कस करते हैं। इसका जो रेट चल रहा है वो आठ सौ रुपये पर स्क्वायर फीट चल रहा है। अगर आप एक विंडो लगा लेते हैं, फॉर एग्जांपल एक विंडो है आप लोगों की छः बाई छः की, वो एरिया टोटल बन जाता है छत्तीस स्क्वायर फीट। और ये टोटल आप लोगों की जो 1.2 mm गेज की अगर आप विंडो लगवाते हैं तो तकरीबन आप लोगों की ये अट्ठाईस हज़ार रुपये में एक विंडो बनेगी छः फीट बाई छः फीट की। अगर आप इसमें ट्रांसपेरेंट ग्लास में जाएंगे तो ये आप लोगों को तकरीबन 30 से पैंतीस रुपये पर स्क्वायर फीट कम कॉस्ट पड़ेगी। ट्रांसपेरेंट जो ग्लास होता है वो तीस पैंतीस रुपये कम होता है। अगर मरकरी ग्लास में आप जाते हैं तो वो तीस पैंतीस रुपये उसका रेट ज़्यादा होता है। छः बाई छः की अगर आप एक विंडो 1.2 mm गेज में जाते हैं तो वो बनेगी अट्ठाईस हज़ार रुपये की। अगर आप 1.6 mm गेज में जाते हैं, इनकी जो रेट का फ़र्क होता है वो जस्ट ग्लास और का फ़र्क होता है, तकरीबन तीस चालीस रुपये का। कलर आप कोई भी ले लें, शम्पेन कलर ले लें, वाइट ले लें, ब्लैक कलर ले लें, तो वो सेम रेट होता है। अगर आप 1.6 में जाते हैं वो तकरीबन आप लोगों का एक विंडो बनेगी छः बाई छः फीट की बत्तीस हज़ार रुपये की। तकरीबन चार हज़ार रुपये का आप लोगों का फ़र्क आएगा कॉस्ट में 1.2 mm गेज और 1.6 mm गेज में। इसके अलावा इससे नीचे भी वन पॉइंट सॉरी इसके नीचे होता है पॉइंट नाइन एम एम, वो भी होती है। वो तकरीबन अगर आप एक विंडो में जाएंगे उसका जो रेट चल रहा है मार्केट में वो तकरीबन साढ़े छः सौ रुपये चल रहा है। 1.6 mm गेज का जो रेट चल रहा है वो नौ सौ रुपये पर स्क्वायर फीट चल रहा है। थोड़ा बहुत दस पंद्रह रुपये ऊपर नीचे हो जाता है। अगर वन पॉइंट आप टू एम एम में जाते हैं वो तकरीबन आठ सौ रुपये, सात सौ सत्तर रुपये ग्लास के हिसाब से। अगर आप ट्रांसपेरेंट में जाएंगे तो तीस चालीस रुपये कम मिलेगी आप लोगों को रेट। अगर आप मरकरी में जाएंगे तो आप लोगों को तीस से पैंतीस रुपये आप लोगों को ज़्यादा कॉस्ट पड़ेगी। तो एक विंडो अगर आप पॉइंट नाइन एम एम गेज में जाएंगे वो तकरीबन आप लोगों की six by six M feet की जो आप लोगों की विंडो होगी वो तकरीबन आपको बनेगी तेईस हज़ार रुपये की, ट्वेंटी थ्री थाउजेंड की बनेगी। तो ओवरऑल कॉस्ट डिफरेंस पर विंडो में तकरीबन चार हज़ार रुपये का अगर आप वन है। अगर आप 1.6 mm लगवाते हैं बत्तीस हज़ार रुपये की, 1.2 mm गेज की लगवाएंगे तो अट्ठाईस हज़ार रुपये की और पॉइंट नाइन में आएंगे तो तेईस हज़ार रुपये की।
तो आप लोगों को चाहिए कि वन पॉइंट कम अज़ कम one point two M M gauge की विंडो इस्तेमाल करें। अगर 1.6 में भी जाते हैं तो कॉस्ट डिफरेंस थोड़ा सा ही फ़र्क है, तो आप 1.6 mm गेज में भी लगवा सकते हैं। अभी हम डिस्कस कर लेते हैं कि Aluminium windows लगवाते वक्त आप लोगों को किन बातों का ख्याल रखना चाहिए और क्वालिटी आप लोगों ने कैसे देखनी है और कैसे चेक करनी है। आप लोगों ने 1.6 mm गेज की विंडोज़ तो आप लोगों ने या 1.2 mm गेज की विंडोज़ तो आप लोगों ने लगवानी है। अगर आप लोग उसकी असेसरीज़ हैं जो इसके इसमें कुछ चीज़ें इस्तेमाल की जाती हैं, जैसे टायर लगते हैं नीचे विंडोज़ को लग, मूव करने के लिए आप लोगों की आ, कुछ चीज़ें यूज़ होती हैं, जैसा कि आप लोगों के लॉक्स हैं। इसके अलावा रबड़ इस्तेमाल किया जाता है या आप लोगों का जो ग्लास है उसको सपोर्ट देने के लिए, वो चीज़ें अच्छी क्वालिटी की होनी चाहिए। ख़ास तौर पर आप लोगों के नीचे जो टायर्स होते हैं वो अच्छी क्वालिटी के होने चाहिए ताकि आप लोगों का जो विंडोज़ हैं वो मूवेबल रहें, ज़्यादा अरसे तक चलें और उनमें बिल्कुल भी डस्ट वगैरह ना आए। और लॉक अच्छे क्वालिटी के होने चाहिए। और ये आप लोगों का जो जाली वाला पार्ट है ये भी अच्छी क्वालिटी की जाली इस्तेमाल होनी चाहिए, ये ना हो कि ये ख़राब हो जाए और फट जाए और इसका आप लोगों को नुकसान हो जाए। इसके अलावा हम विंडोज़ जब लग जाती है तो विंडोज़ की साइड पे हम सिलिकॉन फिल करते हैं, नीचे भी और ऊपर चारों तरफ हम सिलिकॉन लगाते हैं ताकि जो पानी है या कोई भी बाहर से डस्ट वगैरह या कोई भी चीज़ अंदर ना जाए। तो वो सिलिकॉन जो है वो भी अच्छे तरीके से लगी होनी चाहिए। चारों अतराफ़ में आप लोगों की सिलिकॉन की जो लगनी होती है लेयर वो भी अच्छी क्वालिटी की लगनी चाहिए ताकि बारिश का पानी या कोई भी डस्ट वगैरह अंदर बिल्कुल भी ना जाए। तो ये थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें। और नेक्स्ट वीडियो हमें किस टॉपिक पर बनानी चाहिए ये भी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। इसके अलावा अगर आप लाहौर में हमसे घर बनवाना चाहते हैं तो आप लोग हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। हम लाहौर में घर बनाने की सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं। तो ये थी हमारी आज की वीडियो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। अपना बहुत सारा ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।